इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं श्री वर्धमान श्वेतांबर स्थानकवासी जैन श्रावक संघ ट्रस्ट, उपाध्याय प्रवर प्रवीण ऋषि चातुर्मास समिति, महावीर भवन, इंदौर।
परम श्रद्धे पूज्य गुरुदेव के चरणों में कोटिश वंदना। विराजमान स्नेही श्री तीर्थेश ऋषि महाराज साहब, प्रभु महावीर के रिश्तों की गाथा सुनने के लिए आस्था भक्ति के साथ उपस्थित श्रद्धालुगण, एक तीर्थंकर जिस समय रिश्तों में जीता है, एक तीर्थंकर जिस समय श्रमण बनता है, तो उसके श्रमण में जैसे एक श्रेष्ठता आती है, वैसे एक तीर्थंकर जिसमें एक रिश्ते को जीता है तो उस रिश्ते को कैसे जीना चाहिए, इसका एक उत्कृष्ट उदाहरण सामने प्रस्तुत हो जाता है। अरे कथा मैं इसलिए करते रहता हूं कि रिश्तों में कैसे जीना चाहिए, ये भगवान महावीर से हम सीख सकते हैं आराम से, कि जहां भी वो रहे किस प्रकार एक श्रेष्ठता के साथ रहे, चाहे त्रिशला के लाल बन करके जिए तो ऐसे जिए ऐसे जिए कि त्रिशला के मन में और कोई कसक बाकी ही नहीं रही। सिद्धार्थ के नंदन बनकर के जिए तो सिद्धार्थ को कभी लगा ही नहीं कि और कुछ होना चाहिए। अपनी ओर से नंदीवर्धन के साथ भी उन्होंने पूरी श्रेष्ठता के साथ जिया। कैसे रिश्ते में उलझन आती है कि एक श्रेष्ठ व्यक्ति के साथ जीते समय भी यदि हम सहजता को स्वीकार न कर पाए तो स्थितियां क्या बनती है, उसका एक नंदीवर्धन उदाहरण है। और श्रेष्ठ व्यक्ति के साथ श्रेष्ठता के साथ जी ले तो किस ऊंचाई पर पहुंचा जा सकता है, उसका उदाहरण है सुपार्श्व।
उसका उदाहरण त्रिशला नहीं है, उसका उदाहरण सिद्धार्थ नहीं है। उसका यदि कोई एग्जाम्पल है कि श्रेष्ठ व्यक्ति के साथ जीते समय किस गहराई से, किस ऊंचाई से जीना चाहिए, उसका उदाहरण है केवल सुपार्श्व जो परमात्मा के ऐसे रिश्ते में चाचा है, लेकिन भावों में केवल भक्त है। इतनी उत्कृष्टता से जिया उन्होंने परमात्मा के साथ अपने रिश्ते को कि तीर्थंकर परमात्मा को केवल ज्ञान होने के पहले उनके तीर्थंकर नाम कर्म का बंद हो गया। मैं मेरे पंक्ति को वापस दोहरा रहा हूँ कहीं आपसे मिस न हो जाए। भगवान महावीर के शासन में जिन जीवों ने तीर्थंकर नाम कर्म का बंध किया उसमें पहला नाम कोई है तो सुपार्श्व का है। और मजेदार यह किस्सा है कि भगवान महावीर को केवल ज्ञान होने के बाद सुपार्श्व कहीं उनके दर्शन के लिए गए हो, इसका कहीं जिक्र नहीं है। क्षेत्रीय कुंड ग्राम में प्रभु पधारे, महान कुंड ग्राम में प्रभु पधारे, प्रियदर्शना की दीक्षा हुई, जमाली की दीक्षा हुई, लेकिन उस पूरे कार्यक्रम में कहीं पर भी सुपार्श्व का जिक्र आपको सुनने को नहीं मिलता है। और तीर्थंकर नाम कर्म का बंध किया उन्होंने, ये प्रमाण मिलता है। तो कैसे जिया जा सकता है किसी व्यक्ति के साथ, इसका श्रेष्ठतम उदाहरण कोई तो सुपार्श्व है। जमाली उनका भांजा है, जमाली उनका जवाई है, और जवाई कैसे जी सकते हैं उसका उदाहरण जमाली है। प्रियदर्शना उनकी बेटी है, और प्रियदर्शना बेटी है वो भी जमाली के साथ दीक्षा लेती है, लेकिन जिस समय जमाली भगवान महावीर से अलग हट करके खिलाफ खड़ा हो जाता है तो प्रियदर्शना महावीर के साथ नहीं रहती है, जमाली के साथ जाती है। कैसी रिश्ते की उलझी हुई गुत्थियां देखो कैसी है, जो धीरे धीरे आपके सामने आएगी।
बाद में वो एक कुंभार प्रियदर्शना को समझा देता है और फिर प्रियदर्शन लौट करके भगवान महावीर के पास आती है। कई सवाल मन में उभरते हैं और आपके मन में सवाल उभरने चाहिए, इसलिए मैं जिक्र करके सुदर्शनम के बहन है और सुदर्शना बहन ने जिस तरीके से नंदीवर्धन को प्रतिबोध दिया, उससे पता चलता है कि उसने भगवान महावीर के साथ कैसे जीवन जिया होगा। यशोदा किस तरीके से महावीर के साथ जीती है। गौतम बुद्ध जब संन्यास लेने के लिए जाते हैं तो रात के अंधियारे में जाते हैं, पत्नी को सोया हुआ छोड़ करके चले जाते हैं। उन्हें विश्वास नहीं था कि पत्नी मुझे मेरे साधना पद के लिए स्वीकृति देगी, लेकिन वर्धमान जब दीक्षा लेते हैं तो अंधियारे में नहीं लेते हैं। उन्होंने कहीं अपनी सहचारिणी को अंधियारे में नहीं रखा। और परमात्मा की दीक्षा और केवल ज्ञान होने के बाद जसोदा का कोई जिक्र महावीर कथा में नहीं मिलता है। क्या राज है, हम आगे देखेंगे। ये भी है भगवान महावीर के साथ लोग कैसे जिए, इसका थोड़ा सा जिक्र है। इन सब रिश्तों में महावीर कैसे जिए होंगे, क्या अंतर है महावीर के जीने में और महावीर के साथ जीने में। इस अंतर को थोड़ा सा पहले क्लियर कर ले कि बाकी जो भी जी रहे हैं वो अपना एक सोच लेकर के जी रहे हैं। सिद्धार्थ भी देखते हैं वर्धमान के तरफ तो एक बेटे के रूप में देख रहे हैं और निश्चित रूप से उनकी अपेक्षा है बेटे से। ऐसा जिक्र जाता है कि सिद्धार्थ चाहते थे कि वर्धमान चक्रवर्ती हो जाए, जबकि उनको पता था कि भगवान पार्श्वनाथ कह करके गए कि वर्धमान तीर्थंकर होगा, लेकिन फिर भी एक पिता किस प्रकार अपनी तमन्नाओं को, अपने अरमानों को अपने पुत्र पर, अपने पुत्र से पूर्ण कराने का प्रयास करता है और कैसे परमात्मा उनकी तमन्नाओं के बीच में से रास्ता निकालते हैं कि चोट पहुंचानी नहीं है।
बिना चोट पहुंचाए कैसे रास्ता निकलता है? नंदीवर्धन अपनी ओर से कंडीशनल है, लेकिन भगवान महावीर कहीं पर भी कंडीशनल नहीं है, वो हंड्रेड परसेंट अनकंडीशनल है। दीक्षा की घोषणा करने के बाद नंदीवर्धन उनको रुकने के लिए कहता है तो रुक जाते हैं। आप सोच सकते हैं उस बात पर कि वर्धमान ने दीक्षा की घोषणा करी और नंदीवर्धन ने कहा कि तुम अभी नहीं जा सकते हो, तो दो साल रुक गए। बहुत बड़ा निर्णय है वो। और कितना वो अपने बड़े भाई का आदर करते थे उसका एग्जाम्पल है। किस तरीके से उन्होंने बड़े भाई की उस बात को भी स्वीकार किया जो उनके साधना के लिए बाधक थी। यदि नंदीवर्धन नहीं रोकता तो परमात्मा की दीक्षा अट्ठाईस साल की उम्र में हो जाती, हा? वो तीस साल में हो गई। तो कितना वो रिश्ते को मूल्य देते थे, किस तरीके से उन्होंने रिश्ते को गरिमा से लिया, कितने खुले मन से लिया। और ऐसे खुले मन से रिश्ते को लेने वाला व्यक्ति, यह हमको देखना होगा। और उसका कारण क्या है कि उनकी हर रिश्ते पर श्रद्धा है, अधिकार कहीं पर नहीं रखते हो। और हमारी उलझन केवल एक ही है, हम बिना अधिकार का रिश्ता जीना जानते ही नहीं है। यदि समझ सके तो एक दो वाक्य में बात समझ लीजिए। महावीर हर बात को स्वीकार करते हैं और हम हर बात को अधिकार में लेते हैं। और जैसे हम अधिकार में लेने का प्रयास करते हैं, वहीं से संघर्ष शुरू हो जाता है। रिश्ते को यदि स्वीकार कर करके जिए तो श्रद्धा का जन्म होता है, और रिश्ते में अधिकार की भाषा शुरू हो जाए तो संघर्ष शुरू होता है। पहला मैसेज बिल्कुल क्लियर लेना। इसलिए महावीर को कोई दो साल रुकने के लिए संघर्ष नहीं करना पड़ा, क्योंकि नंदीवर्धन को बड़े भाई के रूप में स्वीकार कर लिया था। नंदीवर्धन को जरूर संघर्ष करना पड़ा कि भगवान महावीर ने रेणे के साथ एक बात कही थी, दो साल तेरे हैं लेकिन जीना कैसा ये मेरा विषय है।
दो साल के लिए मैं रुकता हूं, लेकिन कैसे रहना है वो निर्णय मेरा रहेगा। मैं महल में रहूंगा, लेकिन महल में कैसे रहना इसका निर्णय मेरा है। और नंदीवर्धन ने सोचा भी नहीं था कि महल में भी ये योगी बन करके जाएगा। इसलिए नंदीवर्धन को वो दो साल झेलने बहुत भारी गए कि नंदीवर्धन कंडीशनल था और भगवान महावीर को दो साल स्वीकार करने आसान गए क्योंकि अनकंडीशनल थे। कैसे एक प्रजा के साथ उनका रिश्ता था, जनता के साथ कैसे रिश्ता था, कैसे दुखियों के साथ रिश्ता था। दीक्षा लेने के बाद सामान्य साधु भी दान नहीं करता है और तीर्थंकर का तो दान देने का विषय नहीं आता है। लेकिन एक ब्राह्मण जब उनके पास पहुंचता है दीक्षा लेने के बाद, अपना दुख लेकर के, अपना दर्द लेकर के, तो बिना नानुच किए, बिना हिचकिचाहट करे, जो तेईस तीर्थंकरों ने नहीं किया था, भविष्य में कोई करेगा या नहीं करेगा केवल ही जाने, लेकिन इंद्र ने दिया हुआ वस्त्र, देव वस्त्र जो उनके कंधे पर था, उसके दो पीस करके के एक पीस वो उसको दे देते हैं। उस करुणा को हम देखें, उस करुणा को हम महसूस करें जो परंपरा स्वीकार नहीं करती है, लेकिन महावीर की करुणा किसी परंपरा का गुलाम नहीं बनती है। और करुणा जब किसी परंपरा का गुलाम बनती है तो करुणा रहती ही नहीं, वो वे बिजनेस हो जाता है। इसलिए वो आराम से दे देते हैं, उन्हें देने में कोई संकोच नहीं हुआ। और एक सेठ जिस समय उस वस्त्र को देखता है और उसके ध्यान में आता है कि इसका आधा पीस आया, आधा पीस और आ जाए तो मजा आ जाएगा। एक सेठ क्या सोचता है, एक बनिया क्या सोचता है। वो ब्राह्मण उसको कहता है कि उनके पास उतना ही तो बचा है, पर वो लालच लोभ देता है तो दूसरा टुकड़ा भी ले आ जाए तो तुझे चार गुना कीमत दूंगा। अब चार गुना कीमत के मोह में, लोभ में वो जाता तो है लेकिन मांगता नहीं है।
वो दरिद्री है, वो गरीब है, सेठ श्रीमंत है। इसके बावजूद उस गरीब के मन में एक संवेदना है कि जिन्होंने मुझे आधा दिया है उनसे मैं दूसरा कैसे मांगू। महावीर जानते हैं उसके मन को, और महावीर के पीछे पीछे वो चलते रहता है। मैं कहानी कहूंगा तब ध्यान में आएगा आपके कि वो पीछे पीछे चलने में कपड़े की बात छोड़ दो, लेकिन महावीर के पीछे पीछे चलने में उसने कितनी महावीर की भक्ति कर ली होगी। कैसे एक चंदन बाला के लिए वो पांच महीने और पच्चीस दिन उसको खोजने में बिता देते हैं। अवधि ज्ञान उनके पास है, मन पर ज्ञान उनके पास है, और उनको पता है कि पारना कब हो सकता है, उनको जान सकते थे वो, फिर रोज क्यों जाते थे? रिश्ते की कहानियों में कुछ टर्निंग पॉइंट है।
श्री वर्धमान श्वेतांबर स्थानकवासी जैन श्रावक संघ ट्रस्ट, उपाध्याय प्रवर प्रवीण ऋषि चातुर्मास समिति, महावीर भवन, इंदौर।